एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक बड़ा हवेली खड़ी थी। इस हवेली के बारे में गांव वाले बहुत अजीब अजीब कहानियां सुनते थे, लेकिन उन्हें यह मानना मुश्किल था क्योंकि कोई भी उस हवेली के अंदर नहीं जा पाता था। एक रात गांव में अचानक हवा बदल गई और बारिश की बूंदें गांव को छूने लगीं। सभी लोग अपने घरों में चले गए और हवा की गुड़गुड़ाहट सुनकर सोने की कोशिश कर रहे थे। इस दौरान एक जवान लड़का नामक राज ने अपने दोस्तों को बुलाया और कहा, क्यों न हम हवेली की जांच करें, शायद हमें उसका राज पता चले। उनके दोस्त थोड़ी डरपोक थे, लेकिन राज की बातों ने उन्हें भी रुचि कर दी। वे तीनों मिडनाइट पर हवेली की ओर बढ़े। हवेली के बड़े दरवाजे की तरफ बढ़ते ही उन्हें एक अजीब सी आवाज सुनाई दी, जैसे कि कोई रो रहा हो। लेकिन उन्होंने डर को नकारात्मक बातों में छोड़ दिया और आगे बढ़ते हुए दरवाजे को खोला। हवेली के अंदर की रौनक उन्हें हैरान कर दी। सब कुछ चमक रहा था और यहाँ वहां सुनसानपन बसी हुई थी। वे एक कमरे में पहुंचे जहां एक पुराना पियानो खड़ा था। राज ने पियानो की ओर बढ़ते हुए देखा कि वहां एक लड़की बैठी हुई थी। उसके होठों से बहुत सी खूबसूरत सुरों की धुन आ रही थी, लेकिन वह लड़की अपने आप में अद्भुत दिख रही थी। राज ने धीरे से पूछा, तुम कौन हो और यहाँ कैसे आई? लड़की हंसते हुए बोली, मैं एक समय की रूह हूँ, यहाँ बहुत समय से खड़ी हूँ। मेरा प्रिय साहित्य मुस्ताफा था, जो इस पियानो पर सुरों की कहानी सुनता था। लेकिन एक दिन उसका दिल थम गया और उसकी कहानी यहीं समाप्त हो गई। राज और उसके दोस्त दंग रह गए। वे समझ गए कि इस हवेली की रहस्यमयी दुनिया में भूत प्रेत नहीं, बल्कि एक अद्वितीय साहित्यिक सृष्टि है जो सुरों की धुन से जीवित रहती है। वे अपने गांव लौटे और अपने अनुभवों की कहानी सुनाते हैं, जो गांव वालों के लिए नए दृष्टिकोण लाते हैं।